अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema and welcome back with another video of Capital Smart City Overseas Prime Sector H. और इस वीडियो में आपको जो मिड ऑफ जुलाई 2022 तक डेवलपमेंट की अपडेट है उस हवाले से अपडेट करूंगा कि Overseas Prime Sector H में इस वक्त करंट डेट में डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। एंड सेकेंडली जो ओवरसीज़ प्राइम का ब्लॉक एच का मैप रिवाइज हुआ है उसके हवाले से भी इस वीडियो में ट्राई करूँगा कि आपको अपडेट कर दूँ कि उसमें क्या चेंजेस आए हैं। बहरहाल इस वक्त जो स्टार्ट करते हैं डेवलपमेंट के हवाले से, तो साइट की डेवलपमेंट पर अगर देखें तो ओवरसीज़ सेक्टर एच में, Overseas Prime Sector H में इस वक्त डेवलपमेंट ये कि जो बेसिक ब्राउनिंग है पूरे सेक्टर की वो कंप्लीट है और जो स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान है वो ड्रॉ हो चुका है और सीवरेज का काम भी कुछ स्ट्रीट्स पे हो चुका है, कुछ स्ट्रीट्स पे भी हो रहा है। बाकी ओवरऑल सेक्टर एच में डेवलपमेंट के कोई मैसिव चेंजेस नहीं आए, जो लास्ट मंथ चेंजेस थी उसी तरह हैं। कुछ बेसिक जिसको स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान में जहाँ पे कुछ कटिंग ऐड हुई है, कुछ ब्राउनिंग ऐड हुई है और कुछ जगह पे स्ट्रीट्स का प्रॉपरली लेआउट प्लान ड्रॉ हुआ है। इसके अलावा कुछ मैसिव चेंजेस नहीं आए। हाँ, एक दो स्ट्रीट्स ऐसी हैं जहाँ पे सोसाइटी की तरफ से पहले ये स्ट्रीट पोल्स आप देख रहे हैं ये ऑपरेशनल नहीं थे, लेकिन अभी ये ऑपरेशनल है। स्ट्रीट लाइट्स यानी ये पोल्स लगे हुए थे लेकिन स्ट्रीट लाइट्स ऑपरेशनल नहीं थी। अगर आज की डेट में आप साइट विजिट करते हैं तो आपको ये पूरी स्ट्रीट लाइट्स ऑपरेशनल मिलेंगी। तो ये रिसेंट डेज में लास्ट मंथ कंपैरिजन में जो Overseas Prime Sector H में चेंज आया है वो ये चेंज है। बाकी जहाँ तक बात है ओवरऑल मैप के हवाले से, बाकी इस तरह की चीज़ों के हवाले से, वो आपको मैं तमाम details Google Earth location plus map के हवाले से आपको वीडियो में आगे अपडेट कर देता हूँ। Capital smart city का जो प्रीवियसली लॉन्च मैप था, यानी कि smart city ने जब ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक में बुकिंग लॉन्च की थी तो बुकिंग के साथ इस सोसाइटी ने इसका मैप लॉन्च किया था, यानी कि विद मैप की बुकिंग लॉन्च हुई थी और उसमें ऑफर की गई थी कि कोई भी मेंबर चाहे तो forty percent down payment complete करके अपनी मर्जी से लोकेशन बुक कर सकते हैं। बैलेटिंग से पहले तकरीबन ब्लॉक की जो एट्टी से एटी फाइव परसेंट लोकेशन थी वो ऑलरेडी एलोकेटेड थी और बैलेटिंग में जो रिमेनिंग टेन टू फिफ्टीन परसेंट जो लोकेशन बचती थी वो मेंबर्स को एलोकेट कर दी गई थी। ये ओवरऑल जो ओल्ड मैप है ओवरसीज़ प्राइम का सेक्टर एच का, इस वक्त स्क्रीन पर वो देख सकते हैं। अभी इसी मैप को मैं जिसमें न्यू मैप है वो आपसे शेयर करता हूँ। ये न्यू मैप है सेक्टर एच का। इसमें जो चेंजेस आए हैं मैं आपको मैप के ऊपर बिल्कुल मैप रख के एग्जैक्टली एक्सप्लेन करता हूँ। चेंजेस जो आए हैं वो कुछ यूँ आए हैं कि ये सेंटर में जो रोड गुजर रहा है इस रोड की थोड़ी सी लोकेशन चेंज हुई है, इस साइड पे गई है, मूव की है। और इसके अलावा इस सेक्टर एच वाले रोड के अलावा जो चेंजेस आए हैं यहाँ पे कमर्शियल के एडिशन की लोकेशन यानी कि कमर्शियल कुछ ऐड हुए हैं, उसके अलावा कोई ऐसा कोई बड़े चेंजेस नहीं आए। पहले सेक्टर एच में जो पार्क्स का नंबर था वो था बनता टोटल दो पार्क्स थे, अब सेक्टर एच में तीन पार्क्स हैं, एक दो तीन। और इसके अलावा कमर्शियल के एडिशन और जो मेन रोड पे कुछ जो बाकी सोसाइटी के रिजर्व प्लॉट थे वो पहले ही प्लॉट थे, पहले मेन रोड पर रिजर्व प्लॉट नहीं थे सेक्टर एच के। अब मेन रोड पे सोसाइटी ने कनाल के कुछ प्लॉट रिजर्व किए हैं जो लेटर स्टेज पे इटसेल्फ विलास ब्लॉक बना के सेल किए जाएंगे। जैसे सेक्टर जी में ये वाले जो कनाल के प्लॉट्स हैं इन पे ऑलरेडी विलास की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुकी है। अब बात करें सेक्टर एच में जो ओवरऑल डेवलपमेंट का स्टेटस है ऑलरेडी मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि सेक्टर एच में जो बेसिक अर्थ वर्क है वो सारा कंप्लीट हो चुका है। उसके अलावा कुछ जगहों पर जैसे ये वाली स्ट्रीट होती है, मैं आपको ओल्ड मैप से एक्सप्लेन करता हूँ, थोड़ा ज़्यादा क्लियर है।
ये वाली स्ट्रीट है, इस स्ट्रीट पे जितनी लाइट्स हैं, स्ट्रीट लाइट्स हैं, उनको ऑपरेशनल किया जा चुका है। बाकी इन स्ट्रीट्स का प्रॉपर लेआउट प्लान ड्रॉ हो चुका है और इसके अलावा यहाँ पे सीवरेज काम जो इन स्ट्रीट्स पे हो रहा है। तो ओवरऑल डेवलपमेंट की स्टेटस ये कि हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं है डेवलपमेंट यहाँ पे, but up to seventy eighty percent complete है कि आप कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं अपने प्लॉट पे, लेकिन आपको जो बाकी अम्यूनिटीज़ होंगी जब तक आपका घर कंप्लीट होगा within a time frame of six months और एट मंथ्स और सो, तो उस वक्त तक तमाम डेवलपमेंट की चीज़ें जो है ओवरऑल साइट की वो तमाम की तमाम चीज़ें मुकम्मल होंगी। चार साइड्स की अगर बात करें नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, तो चार साइड पे नॉर्थ साइड पे इसकी जो बनता है इसमें एक्स्ट्रा चीज़ जो ऐड हुई है न्यू मैप में, वो एक ब्रिज की एडिशन हुई है। ये आप ब्रिज देख लें, ये पहले पुराने मैप पे ये ब्रिज नहीं था, इस ब्रिज की एडिशन हुई है। तो इस वक्त इस ब्रिज की कंस्ट्रक्शन पे भी काम हो रहा है काफ़ी तेज़ी से, होपफुली अगले चार से छः माह में ये ब्रिज भी कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह साइट पे तीन ब्रिजेज़ ऑपरेशनल हो जाएंगे। इस वक्त साइट पे दो ब्रिजेज़ मुकम्मल ऑपरेशनल हैं। ये गूगल अर्थ की तकरीबन ओल्ड इमेजेस हैं, इस पर इतना क्लियर नज़र नहीं आएगा, बहरहाल मैं यहाँ पे भी एक्सप्लेन करता हूँ। ये जो ब्रिज आपको नज़र आ रहा है, लेटेस्ट में ट्राई करता हूँ इमेजेस अभी तक क्योंकि सैटेलाइट पे लेटेस्ट इमेजेस अपडेट नहीं हुई। ये ब्रिज मुकम्मल हो चुका है, यहाँ से प्रॉपर ओवरसीज़ प्राइम से Executive Block तक प्रॉपर एक्सेस है, यानी कि इस रास्ते से होते हुए आप प्रॉपरली यहाँ पे एक्सेस ले सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, इस ब्रिज से लेके ये 400 फीट तक रोड, यहाँ तक जो रोड है मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है। यहाँ जब कर्व नज़र आ रहा है, मास्टर प्लान पे ऐसा कोई कर्व नहीं है, मैं आपको मास्टर प्लान से एक्सप्लेन करता हूँ। लेकिन ओवरऑल जो इस ब्रिज की डेवलपमेंट है वो अभी अपने फाइनल स्टेज में थी रिसेंट डेज़ में, अभी इसकी प्रॉपरली कारपेटिंग वगैरह हो चुकी है और सारा काम जो साइट पे है वो ऑलरेडी मुकम्मल हो चुका है। बाकी आने वाले दिनों में जब इसमें मजीद चेंजेस आएंगे साइट पे तो इंशाल्लाह उसके हवाले से मैं आपको अपडेट कर दूंगा। ये रोड जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ मास्टर प्लान पे, यहाँ से लेके यहाँ तक रोड तो है तकरीबन मुकम्मल कारपेट हो चुका है, सिवाय बीच में यहाँ से कलवर्ट है, यानी कि यहाँ पे खुदाई करके नीचे जो आपको मेन 400 फुट रोड पे जो कलवर्ट नज़र आ रहा है, यही कलवर्ट आगे एक्सटेंड करेगा यहाँ तक। ये नीचे इस तरफ पानी की जो आप कह लें कि छोटा सा यहाँ पे वाटर रिजर्वायर बनाया जा रहा है Executive Block बी के बिल्कुल साथ, जहाँ तक जितना बरसाती पानी होगा, जैसे बहरिया टाउन कराची में किया गया कि छोटे छोटे डैम्स बनाए गए हैं, बारह तेरह डैम्स बनाए गए हैं वाटर रिजर्वायर्स, और उन्हीं डैम से बाद में वही पानी जो होता है बरसाती पानी, और उसको बाद में कंस्ट्रक्शन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और बाकी जो प्लांटेशन वगैरह जो हॉर्टिकल्चर काम होता है उसके लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो ये ओवरऑल अपडेटेड मैप था, मैप के हवाले से अपडेट थी। तो ये चेंजेस आए हैं मैप में ओवरऑल, और बाकी इंशाल्लाह आने वाले दिनों में जो मज़ीद चेंजेस आएंगे साइट पर डेवलपमेंट के हवाले से, वो मैं आपको आगे मज़ीद अपडेट कर दूंगा। Again back to real time footage, और इस वक्त स्क्रीन पे दोबारा जो जुलाई 2022 की मिड ऑफ जुलाई 2022 की अपडेटेड साइट फुटेज है वो आप देख सकते हैं सेक्टर एच की, सेक्टर एच के इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। मैंने बात की वीडियो के शुरू में कि अभी इनिशियली जब सोसाइटी ने इसको सितंबर 2020 में जब इसको लॉन्च किया था तो उस वक्त सोसाइटी की तरफ से ऑफ़र की गई थी कि 40% पे आप अपनी लोकेशन प्लॉट की बुक कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से, और आप उसका पोजीशन भी ले सकते हैं। सोसाइटी की तरफ से ये ऑप्शन था कि 40% जो मेंबर्स 20% डाउन पेमेंट और बाद में एक या दो मंथ में अपनी इंस्टॉलमेंट क्लियर करके 40% कंप्लीट करते हैं तो आपको चॉइस ऑफ लोकेशन था। जिस तरह 85% इस ब्लॉक के जो मेंबर्स हैं Overseas Prime Sector H के या जितने भी ब्लॉक्स हैं, तमाम मेंबर्स ने इस ऑप्शन से फ़ायदा उठाया था।
अभी साइट पे ये था कि तकरीबन हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट जो प्लॉट हैं Overseas Prime Sector H के वो बैलेट कर दिए गए हैं। कुछ लोग जिन्होंने बैलेटिंग में नहीं फिर शामिल हुए थे, अपने ड्यूज़ क्लियर नहीं किए थे, उनके प्लॉट जो हैं अब तक नॉन बैलेटेड हैं। वो बहुत लिमिटेड सा नंबर है, शायद वन या टू परसेंट लोग होंगे ऐसे ऐसे मेंबर्स होंगे जिनके प्लॉट्स बैलेटेड नहीं हैं। बाकी तकरीबन 98 परसेंट प्लॉट जो है इस ब्लॉक में बैलेटेड हैं और उनका पोजेशन भी सोसाइटी की तरफ से ये ऑफर है कि कोई इंडिविजुअल चाहे तो अपने प्लॉट का पोजेशन अप्लाई कर सकता है, specifically sector G, sector H, sector E, sector D, sector B. इन सेक्टर्स में आप आज भी चाहें तो फ़ौरन चाहें तो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। ऑन द कॉन्ट्ररी जब सेक्टर जे, सेक्टर के और बाकी सेक्टर एम की बात करें तो उस तरफ जो डेवलपमेंट है वो अभी तक स्टार्ट सोसाइटी की तरफ से उस तरह से नहीं हुई, तो वहाँ पे पोजेशन की ऑफ़र नहीं है। बाकी जितने ब्लॉक्स हैं वहाँ पे पोजेशन की ऑफ़र है इटसेल्फ, आप चाहें तो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करते हैं। मैंने साइट लेआउट प्लान जो पूरा ड्रॉ कर दिया है। जितने ब्लॉक्स आप स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं इस वक्त देख सकते हैं, इन तमाम ब्लॉक्स में आप पोजीशन अप्लाई करके अपना कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं अपने खुद जो अपने ज़ाती प्लॉट होगा उस पर। बाकी अगर long term point of view से देखें तो इस ब्लॉक में जैसी with the passage of time interchange open होगा तो इस ब्लॉक को डबल प्रेफरेंस मिलेगी क्योंकि एलिवेटेड ब्लॉक है और बिल्कुल गोल्फ कोर्स के साथ एडजेसेंट ब्लॉक है। तो इस ब्लॉक के जो बेनिफिट होंगे एंट्रेंस गेट के भी साथ है बिल्कुल, और दूसरी साइड के आप गोल्फ कोर्स के बिल्कुल साथ है, तो एलिवेशन भी इसकी बहुत अच्छी है। तो ओवरऑल लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मुझसे कोई प्रेफरेंस ले capital smart city में लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से, तो I would go with overseas prime block, क्योंकि इसकी एलिवेशन जो है comparison to any other district. अगर आप ओवरसीज़ सेंट्रल देख लें, ओवरसीज़ ईस्ट देख लें, हार्नी पार्क ब्लॉक देख लें, Executive Block देख लें, किसी ब्लॉक से आप इसकी एलिवेशन वाइज कंपैरिजन नहीं कर सकते क्योंकि इस ब्लॉक की एलिवेशन बाकी ब्लॉक के निस्बत थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर है। Well viewers, this was it from today. अगर आपको कैपिटल स्मार्ट या Lahore Smart City में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।